सो गाइस, अगर आप लोग Vivo Y35 use कर रहे हैं और यह डिवाइस में अगर आप लोगों को फिंगरप्रिंट लॉक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, फिंगरप्रिंट लॉक काम ना करे, तो कैसे आप लोग उस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। आ, तो देखिए, सबसे पहला सॉल्यूशन हम क्या यूज़ करेंगे। सबसे पहले आप लोग को सिस्टम अपडेट पे जाना है और आप लोग को अपने फ़ोन का अपडेट चेक करना है। अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आप लोगों को अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना है। कभी-कभी क्या होता है कि सॉफ्टवेयर में बग आ जाने की वजह से, सिक्योरिटी में बग आ जाने की वजह से भी इस टाइप की प्रॉब्लम्स देखने को आ जाती है। तो अपडेट करेंगे तो काफ़ी चांस है कि आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ठीक है, अपडेट भी कर लिए फिर भी आप लोग की अगर प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती तो आप लोग को जाना होगा सेटिंग्स में सिक्योरिटी पे, उसके बाद फिंगरप्रिंट पे क्लिक करें, देन अपना पासवर्ड डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को मिलेगा जो भी फिंगरप्रिंट आप लोगों ने ऐड किए होंगे, आप लोग को डिलीट आइकन पे क्लिक करना होगा, यस रिमूव पे क्लिक करें। रिमूव करने के बाद ऐड फिंगरप्रिंट पे फिर से क्लिक करें। अगर आप लोग को फिंगरप्रिंट सक्सेसफुल तरीके से ऐड हो जाता है तो डेफिनेटली आप लोग की प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ठीक है, एंड अगर यह तरीके से भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो आप लोग को लास्ट में क्या ऑप्शन है, आप लोग सेटिंग्स में जाइएगा सिस्टम पे, देन आप लोग को रीसेट ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा, रीसेट आल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा और आप लोग को अपने फ़ोन की आल सेटिंग्स को रीसेट कर देना है। इसमें स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। बेसिकली इसमें होगा क्या, अगर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से आप लोग को फिंगरप्रिंट में प्रॉब्लम आ रही होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स डेफिनेटली हो जाएगी। ठीक है, तो यह सॉल्यूशंस का आप लोग डेफिनेटली यूज़ करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.